Hello students, this is Dinesh Kumar Yadav. और देखिए, हम हमारी जो नई यूनिट है वो शुरू करने वाले हैं आज से। सो Current Electricity. तो देखिए Current Electricity क्या है। So basically current electricity it is the branch of physics which deals with the study of charges in motion, is called current electricity. तो जो Current Electricity है वो हमारी physics की एक ब्रांच है जिसमें हम स्टडी करते हैं, डील करते हैं चार्जेस के साथ, बट इन मोशन। ठीक है, लास्ट जो हमारी यूनिट थी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, वहाँ पर हमने बताया था कि भाई इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में हम स्टडी करते हैं चार्जेस के बारे में जब वो रेस्ट में होते हैं, जबकि Current Electricity में हम बात करेंगे चार्जेस जब मोशन में होते हैं। ठीक है, चार्जेस जब मूव करते हैं तो वहाँ पर करंट बन जाता है और तब वहाँ पर हम बेसिकली Current Electricity की ब्रांच में होते हैं physics की। ठीक है, so current electricity it deals with the study of charges in motion. तो Current Electricity भाई बेसिकली इसको पढ़ने से पहले हमें करंट को पढ़ना पड़ेगा। तो करंट क्या होता है बेसिकली भाई, जब चार्जेस रेस्ट में होते हैं तब आपने उसके रिगार्डिंग जो फिनोमिनाज होते हैं वो पढ़े थे कि चार्जेस जब रेस्ट में होता है तो उसका जो पोटेंशियल होता है उसके कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनती है, ठीक है, वो इलेक्ट्रिक फील्ड हमने निकाली थी, उसका पोटेंशियल हमने निकाला था, इलेक्ट्रिक फोर्स वगैरह हमने वहाँ पर कैलकुलेट किया था। तो वो सारी चीज़ें हमने रेस्ट में बात करी थी। आ, फिर हमने कैपेसिटर के बारे में भी पढ़ा था, ठीक है, कि कैपेसिटर जो है वो स्टैटिक चार्ज को स्टोर करता है, बट जब वही चार्ज मूव करने लग जाता है, जब वही चार्ज मूव करता है तब वहाँ पर करंट बनता है। ठीक है, तब वहाँ पर करंट बनता है। तो बेसिकली चार्जेस जब मोशन में आ जाते हैं तो वहाँ पर करंट आता है। ठीक है, सो यहाँ पर करंट को पढ़ने से पहले, इलेक्ट्रिक करंट को पढ़ने से पहले हम पढ़ेंगे करंट कैरियर को। ठीक है, करंट कैरियर्स। तो कैरियर्स जैसे कि नेम यहाँ पर शो करता है, कैरियर्स कोई भी आ, किसी चार्ज को कैरी करने वाला, उसको हम बोलेंगे कैरियर। ठीक है भाई, कैरियर क्या है, कोई भी किसी चीज़ को कैरी कर रहा है वो उसका कैरियर हो गया। तो बेसिकली करंट कैरियर या फिर चार्ज कैरियर कि करंट को कैरी करने वाला, ठीक है, करंट को कैरी करने वाला। तो ये बेसिकली वो एंटिटीज होती है जो कि करंट को कैरी करती है। ठीक है, उनको हम बोलते हैं current carrier. So the charge particle whose flow in a definite direction constitute electric current are called current carrier. तो वो चार्ज पार्टिकल जिनका फ्लो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, ठीक है, जब पर्टिकुलर डायरेक्शन में वो फ्लो करते हैं और तो उनसे इलेक्ट्रिक करंट बनता है, तो उन चार्ज पार्टिकल को ही हम क्या कहते हैं, उनको हम बोलते हैं करंट कैरियर। ठीक है, तो करंट कैरियर बेसिकली आप समझ सकते हो कि जिनके कारण करंट फ्लो करता है, ठीक है, जिनके कारण करंट फ्लो करता है। तो यहाँ पर अब जितने भी हमारे जो कंडक्टर हो गए, इंसुलेटर हो गए, सेमीकंडक्टर हो गए, लिक्विड्स हो गए, गैसेस हो गए, सब जितने भी ये है तो सबके अंदर जो करंट कैरियर है वो अलग-अलग होते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं इन केस ऑफ कंडक्टर। तो कंडक्टर के अंदर जो करंट है उसको कौन कैरी करता है, कौन लेके जाता है। तो बात करें अगर हम कंडक्टर की, तो कंडक्टर के अंदर बेसिकली हमारे पास होते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन, या फिर हम इनको फ्री इलेक्ट्रॉन भी बोल देंगे केवल कंडक्टर के केस में, are current carrier in the conductors. तो ये बेसिकली कंडक्टर्स के अंदर करंट कैरियर होते हैं। ठीक है, तो देखिए जैसे कोई भी हमारे पास ये एक कंडक्टर है, आ, तो यहाँ पर आपको पता है कंडक्टर जो है, कंडक्टर का जो आउटर मोस्ट सेल है उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। तो ये फर्स्ट सेल है, मान लिया इसमें टू इलेक्ट्रॉन है, ये सेकंड सेल है, इसमें एट इलेक्ट्रॉन्स हो गए। और जो लास्ट सेल है, ठीक है, मान लिया ये कोई कंडक्टर है, ठीक है, ये हमने यहाँ पर एक किसी कंडक्टर को यहाँ पर कंसिडर कर लिया। तो देखिए इसमें ये जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये यहाँ पर चार्ज कैरियर का काम करते हैं। जैसे ही यहाँ पर मैं अगर इसको इलेक्ट्रिक फील्ड में रखता हूँ, ठीक है, यहाँ पर भाई अगर मान लो हमारे पास एक कैपेसिटर है, ठीक है, इधर पॉजिटिव चार्ज है, इधर नेगेटिव चार्ज है, तो हल्का से उसके ऊपर फोर्स लगने पर ये जो है ये क्या होता है, ये इधर एक्सेलरेट होता है, इधर नेगेटिव सॉरी इधर पॉजिटिव प्लेट की तरफ ये एक्सेलरेट होता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। तो ये एटम से निकलकर बाहर आ जाता है इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो यहाँ पर ये कैसा हो जाता है, ये फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाता है। तो इस वैलेंस इलेक्ट्रॉन को ही हम फ्री इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। और कंडक्टर के केस में क्या होता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड लगाने की जरूरत ही नहीं है, रूम टेम्परेचर के ऊपर ही ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये बाहर निकलकर फ्री इलेक्ट्रॉन्स बन जाते हैं, ठीक है। तो ये जितने भी यहाँ पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन है ऑलमोस्ट ढेर सारे यहाँ पर जो है हमारे ये इलेक्ट्रॉन जो है फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाते हैं, ठीक है। सो वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं इन केस ऑफ कंडक्टर। तो कंडक्टर के अंदर ये जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है ये पूरी वॉल्यूम के अंदर घूम सकते हैं, ठीक है। जस्ट लाइक जैसे एक एयर मॉलिक्यूल जो है वो फ्रीली रैंडमली मूव कर सकता है, ऐसे ये भी रैंडमली यहाँ पर मूव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं यही यहाँ पर फ्री इलेक्ट्रॉन बनते हैं और ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन है ये यहाँ पर करंट कैरियर का काम करते हैं, ठीक है। इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे अभी। नेक्स्ट बात करते हैं हम इंसुलेटर के केस में। सो इंसुलेटर आपको पता है इंसुलेटर के अंदर करंट फ्लो नहीं करता। So there are no current carrier in insulator. Insulators के अंदर कोई करंट कैरियर नहीं होते, ठीक है। बट uh, अगर कंडीशन बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम हो जाए तो कुछ इंसुलेटर्स हो सकते हैं जिनके अंदर करंट फ्लो कर जाए, ठीक है। uh, जैसे अगर आपने बहुत ज़्यादा हाई इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड करा दी हो, ठीक है, तब हो सकता है वहाँ पर उस मटेरियल का इंसुलेशन टूट जाए और उसमें करंट फ्लो कर जाए, लेकिन तो तब भी वहाँ पर जो करंट है वो फ्लो करेगा वैलेंस इलेक्ट्रॉन के कारण, ठीक है। ऑलमोस्ट यहाँ पर भी केवल वैलेंस इलेक्ट्रॉन के कारण ही करंट फ्लो कर सकता है, ठीक है। भाई ये जो मिडिल जो इलेक्ट्रॉन है इनके कारण कभी करंट फ्लो नहीं होगा because ये न्यूक्लियस के साथ टाइटली बाउंडेड होते हैं यहाँ पर, ठीक है। और जो वैलेंस शेल के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये लूजली बाउंडेड होते हैं, तो सबसे पहले हल्का सा भी फोर्स, हल्की सी भी एनर्जी मिलने पर ये इलेक्ट्रॉन बाहर निकलते हैं, लेकिन ये बाहर नहीं निकलते, ठीक है। ये टाइटली बाउंडेड होते हैं यहाँ पर। तो सेम यहाँ पर इंसुलेटर के केस में भी होना होगा। इंसुलेटर के केस में भी करंट जो है वो बेसिकली फ्लो नहीं करेगा, बट अगर कंडीशन बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम हुई तब हो सकता है वहाँ पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन के कारण करंट फ्लो कर जाए। नेक्स्ट बात करें सॉलिड्स के अंदर ही हम सेमीकंडक्टर की। तो सेमीकंडक्टर जो होते हैं, सेमीकंडक्टर आप नाइन्थ यूनिट में इनको पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो ज़्यादा डिटेल में जाएंगे नहीं, सिर्फ आप याद रखिए कि इलेक्ट्रॉन्स और होल्स जो होते हैं वो चार्ज कैरियर होते हैं इन केस ऑफ सेमीकंडक्टर्स।
ठीक है, सेमीकंडक्टर में आप इनको पढ़ोगे कि इलेक्ट्रॉन और होल, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन तो आपको पता है, होल बेसिकली आप इसको पॉजिटिव चार्ज समझ सकते हो। ठीक है, आ, तो इलेक्ट्रॉन और जो होल है वो यहाँ पर करंट कैरियर का काम करते हैं in case of semiconductors. Next हम बात करें इन केस ऑफ लिक्विड्स, तो लिक्विड्स के केस में पॉजिटिवली और नेगेटिवली चार्ज आयंस जो होते हैं that are current carrier. Okay, तो जैसे कोई हमारा यहाँ पर लिक्विड है, सपोज यहाँ पर ये हमारा लिक्विड है एच टू ओ है, ठीक है, पानी है, और आपको पता है जो प्योर वाटर होता है वो बेसिकली इंसुलेटर होता है। ठीक है, तो ये इंसुलेटर है यहाँ पर बिल्कुल जो हमारा प्योर वाटर है। तो यहाँ पर आ, ये अगर आपने सपोज यहाँ पर अगर बैटरी लगा दो, ठीक है, तो यहाँ पर जो करंट फ्लो करेगा, ठीक है, बेसिकली आपका सर्किट जो है वो इनकम्प्लीट है क्योंकि बीच में आपका इंसुलेटर आ गया। ठीक है, बीच में आपका इंसुलेटर आ गया तो करंट यहाँ पर फ्लो नहीं करेगा। लेकिन अगर इस लिक्विड के अंदर आप कोई यहाँ पर भाई अगर आप जैसे NaCl डाल दो इसके अंदर, तो क्या होगा, Na पॉजिटिव अलग हो जाएगा और Cl नेगेटिव अलग हो जाएगा। ठीक है, सिमिलरली ढेर सारा यहाँ पर Na पॉजिटिव और जो Cl नेगेटिव है वो अलग हो जाएंगे। अब देखिए इधर नेगेटिव है तो ये जो पॉजिटिव है ये बेसिकली इस नेगेटिव की तरफ मूव करेगा, ये जो पॉजिटिव है Na पॉजिटिव ये भी इस नेगेटिव की तरफ मूव करेगा, और जो क्लोरीन नेगेटिव है वो इधर मूव करेगा, ये क्लोरीन नेगेटिव भी इधर इस पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ मूव करेगा। तो क्या होगा कि पानी के अंदर जितना भी NaCl है उनका जो है एक रो के अंदर ये जो है बेसिकली करंट को यहाँ पर फ्लो कराने लग जाएंगे यहाँ पर ये। ठीक है, तो लिक्विड्स के अंदर भी करंट फ्लो कर सकता है। लिक्विड के अंदर करंट जो फ्लो करेगा वो किनके कारण फ्लो करेगा, वो बेसिकली आयंस के कारण फ्लो करेगा, पॉजिटिव और नेगेटिव आयन के केस में। जैसे यहाँ पर Na पॉजिटिव Cl नेगेटिव, अगर आप HCl डालते हो तो H पॉजिटिव Cl नेगेटिव, तो इस तरीके से यहाँ पर आयंस के कारण जो है वो करंट फ्लो करता है इन केस ऑफ लिक्विड्स। ठीक है, सो लिक्विड की बात होगी। इसके बाद बात करें हम गैसेस की। सो जो गैसेस होंगे यहाँ पर, इन gases ordinary gases are insulator of electricity. अब जो ऑर्डिनरी हमारी जो गैसेस होती है वो बेसिकली इंसुलेटर होती है, और ऑर्डिनरी कंडीशन में भाई जो है ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करती। यहाँ पर आ, कोई इसके अंदर करंट कैरियर नहीं होते, क्योंकि अगर गैसेस के अंदर करंट फ्लो करता तो भाई हमारे आसपास गैसेस यहाँ पर प्रेजेंट है, तो आ, कहीं भी अगर कोई भाई कोई भी वायर है तो वहाँ पर से जो करंट है वो फ्लो करके हमारी बॉडी में आता है और हमें करंट लग सकता था। ठीक है, तो ऑर्डिनरी कंडीशंस में बेसिकली यहाँ पर जो है करंट फ्लो नहीं करता और ये इंसुलेटर्स होती है। ठीक है, but they can be ionise by applying high potential, लेकिन हम हाई पोटेंशियल अप्लाई करके इनको आयनाइज कर सकते हैं and high potential difference at low pressure और by their exposure to X-rays etcetera, and in this case the positive ion and electrons are current carrier. ठीक है, तो देखिए इसको क्या है कि जनरली जो हमारी गैसेस होती हैं वो इंसुलेटर्स होती हैं, उनमें कोई करंट करंट जो है वो फ्लो नहीं करता। बट आपने जैसे देखा होगा कि भाई जब लाइटनिंग वगैरह होती है तो लाइटनिंग के दौरान क्या होता है, जो बादल होते हैं बादलों से बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी जो है वो ग्राउंड के ऊपर यहाँ पर आती है, ठीक है। तो बीच में क्या है, बीच में हमारी यहाँ पर एयर है, ठीक है, एयर के अंदर गैसेस है, तो मतलब जो गैसेस है वो यहाँ पर कंडक्शन हुआ है कि जो हमारा जो करंट है वो यहाँ से यहाँ तक फ्लो करके आ गया है। बेसिकली चार्ज हमारा यहाँ से यहाँ फ्लो करके आया है, तो बेसिकली इस एयर के अंदर भी यहाँ पर करंट का फ्लो हुआ है, तो एयर भी एक तरह का यहाँ पर कंडक्टर की तरह बिहेव करने लग गई है, ठीक है। बट ऐसा बहुत ही रेयर कंडीशन में होता है। तो इसके लिए क्या है, एक तो जो पोटेंशियल डिफरेंस है, जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो बहुत ज़्यादा हाई होना चाहिए। तो जैसे लाइटनिंग के केस में यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, ठीक है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो चार्ज है वो स्टोर हो जाता है, ठीक है। तो इस केस में यहाँ पर ज़्यादा पोटेंशियल होने के कारण क्या होता है, जो हमारी गैस है वो आयनाइज हो सकती है, ठीक है। तो जो हमारी गैस है, जैसे सपोज भाई इसको यहाँ पर अगर हम इसको अगर हम एक गैस कंसिडर करें, ठीक है, तो क्या होगा इस केस में जब बहुत ज़्यादा पोटेंशियल हो जाता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल हो जाएगा तो जो गैस है यहाँ पर वो आयनाइज हो जाएगी। ये जो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, यहाँ पर अगर मैं इसको बहुत ज़्यादा हाई इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड कराऊँ, सपोज यहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा नेगेटिव चार्ज है, तो क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है, अब इस पर नेगेटिव चार्ज है तो क्या होगा, ये आयनाइज हो जाएगा, यहाँ पर नेगेटिव इसके ऊपर इतना फोर्स लगाएगा कि ये इधर पॉजिटिव की तरफ मूव करने लग जाएगा और ये जो इलेक्ट्रॉन है ये अलग हो जाएगा और जो हमारा एटम है वो बेसिकली पॉजिटिवली चार्ज एटम बच जाएगा, ठीक है। तो इस केस में क्या हो गया, एक तो पॉजिटिव हमारा आयन हो गया और एक इलेक्ट्रॉन हो गया। तो जो पॉजिटिव आयन और इलेक्ट्रॉन है वो बेसिकली करंट कैरियर का काम करेंगे, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉन है वो इधर मूव करेगा और जो आपका पॉजिटिव आयन है वो इधर मूव करेगा, ठीक है। और दोनों यहाँ पर कैसा काम करेंगे, करंट कैरियर का काम करेंगे। बट ये नॉर्मल कंडीशन में नहीं होगा, इसके लिए जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो काफ़ी ज़्यादा होना चाहिए और इवन जो प्रेशर है वो काफ़ी लो होना चाहिए, ठीक है। जब प्रेशर काफ़ी लो हो जाएगा और पोटेंशियल डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा होगा, देन इन दैट केस यहाँ पर जो हमारी एयर है वो भी एक कंडक्टर की तरह बिहेव करने लग जाती है, ठीक है। या फिर भाई कोई हमारी गैस है तो उसको हम अगर एक्सरेज या गामा रेज जो होती है उनको अगर हम उनका एक्सपोजर दे कि यहाँ पर जैसे काफ़ी एक्सरेज है, जैसे हमारे आयनोस्फीयर है तो आयनोस्फीयर के अंदर आयन प्रेजेंट होते हैं, तो क्या होता है जब आयनोस्फीयर में कोई भाई जैसे अल्ट्रावायलेट रेज हो गई, एक्सरेज हो गई, तो जब यहाँ पर कोई ये स्ट्राइक करेगी एक इलेक्ट्रॉन पर, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो उस एनर्जी को लेके, उस एक्सरे की एनर्जी को लेकर यहाँ से बाहर निकल जाएगा और इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएगा तो एटम कैसा हो गया, एटम पॉजिटिवली चार्ज हो गया। तो इस केस में भी पॉजिटिवली चार्ज आयन और electron, this is electron and this is positively charge ion, ठीक है, पॉजिटिव आयन। तो पॉजिटिव आयन और इलेक्ट्रॉन जो है दोनों यहाँ पर अब हमारा जो करंट है उसको कैरी कर सकते हैं। सो दोनों यहाँ पर करंट कैरियर का काम करेंगे, ठीक है। सो Uh, for short we can say that that in gases, uh, ordinary condition में तो कोई करंट फ्लो करेगा नहीं, बट अगर कंडीशन जो है वो कुछ डिफरेंट है, अगर पोटेंशियल डिफरेंस काफ़ी हाई है या फिर uh, अगर प्रेशर हमारा बहुत ज़्यादा लो हो गया है और पोटेंशियल हाई हो गया है या फिर एक्स, उनका एक्सपोजर है गैसेस का एक्स रेज या गामा रेज के साथ, तो उस केसेस में जो है करंट यहाँ पर फ्लो कर सकता है। So in this case the positive ion and electron are current carrier. तो इन केस में भाई जब आयनाइज हो जाएंगे हमारी गैसेस तो इलेक्ट्रॉन्स उसके अलग हो जाएंगे और पॉजिटिव आयन अलग हो जाएगा और दोनों वहाँ पर जो है करंट कैरियर का काम करेंगे। Okay, so this is all about the current carrier in electricity. So that is all for today and thank you for watching this video.